hello dosto, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Short Circuit kya hota hai। दोस्तों अगर आपने Electrical से DIPLOMA कर रखा है, ITI कर रखा है, तो इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दें एंड शेयर करना ना भूलें। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि Short Circuit kya hota hai। दोस्तों ऑलरेडी मैंने close circuit and open circuit के बारे में डिस्कस किया है, आप मेरे चैनल पर विजिट करके वहां से डिटेल वीडियो देख पाएंगे। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं कि शॉर्ट वीडियो Short Circuit kya hota hai, सॉरी एंड बात करते हैं Example से। दोस्तों ये कॉन्सेप्ट हमेशा के लिए आपका क्लियर होने वाला है, तो ज़रूर से ज़रूर एंड तक बने रहें और वीडियो को छोड़कर ना जाएं। दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये एक इंसान है, ओके। तो इसमें क्या है, ये देखो देख रहा है दूर से, ये आप इसको एक सर्किट मान सकते हैं। जब तक आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है Electrical का, तब तक आप किसी भी अननोन सर्किट को, Electrical का जितनी भी सर्किट है उनको टच ना करें, केवल दूर से ही देखें। जब तक, जब आपके पास एक्सपीरियंस हो जाएगा तो सपोज that आप इस सर्किट के पीछे हो जाएंगे, एक स्पेशलिस्ट बन जाएंगे। तो ये थोड़ा फनी था दोस्तों, आई होप कि ये पसंद आया होगा। दोस्तों अब बात करते हैं हम Short Circuit के बारे में। दोस्तों यहाँ पे आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि क्या होता है Short Circuit। दोस्तों ये हमारा क्या है, एक न्यूट्रल वायर है, ओके, और ये हमारा एक फेज वायर है। मैंने हॉट लिख रखा है तो ये एक मजाक से मैंने लिखा है। तो दोस्तों इसको आप फेज ही फेज मानेंगे, ओके ओके फ्रेंड्स। अब बात करते हैं जब हमारा फेज वायर जो है वो न्यूट्रल के संपर्क में आ जाता है, यानी न्यूट्रल में टच हो जाता है, तो क्या है हमारा Short Circuit हो जाता है, यानी हमारा जो सर्किट होता है वो शॉर्ट हो जाता है। या एक हम मान सकते हैं कि जो हमारा अर्थ वायर होता है, अर्थ वायर है, ये मान लो सपोज that ये हमारा अर्थ वायर है, और ये हमारा फेज वायर भी अगर हमारे अर्थ वायर पर टच हो जाता है तो भी हमारा सर्किट जो होता है वो Short Circuit हो जाता है। और भी Example ले लेते हैं, बहुत ही अंडरस्टैंडिंग से मैं बताने वाला हूँ आपको, बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ, समझ में आ जाएगा हमेशा के लिए। अब दोस्तों इसके, इसको देखने के बाद आपका कॉन्सेप्ट हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों बात करें कि जैसे हमारे पास ये क्या है, phase wire, okay. Phase wire क्या है, फेज वायर जब भी हमारे न्यूट्रल वायर को टच कर दे, या हमारे पास एक वायर और ले लेते हैं, ये हमारा, हमारा अर्थ वायर है, अर्थ वायर। अब ये हमारा फेज वायर जो है अर्थ वायर को भी अगर टच कर दे तो हमारा Short Circuit हो जाता है। दोस्तों आपने देखा होगा कि हमारे घरों में फ्यूज लगा होता है, फ्यूज उड़ जाता है। फ्यूज उड़ने के चांस क्या है, कई बार बहुत ज़्यादा हाई करंट आ जाता है या हाई वोल्टेज आता, आ जाता है, इस वजह से, या लोड, लोड ज़्यादा लग जाते हैं, तो इस वजह से हमारा फ्यूज उड़ जाता है। एक कंडीशन और है फ्यूज उड़ने के दोस्तों, इसमें क्या होता है कि जब भी हमारा, अ, फ्यूज क्या है, जब भी उड़ता है तो क्या कंडीशन होती है कि हमारा जो फेज वायर है, फेज वायर न्यूट्रल पे टच हो जाता है तो भी हमारा जो हमारा फ्यूज होता है वो क्या है, उड़ जाता है। क्यों उड़ जाता है, अगर ये अगर फ्यूज ना लगा रहे तो हमारे जो इक्विपमेंट है वो जल जाएंगे। तो ये एज ए हम सेफ्टी लगाते हैं फ्यूज, तो फ्यूज उड़ जाता है। फ्यूज उड़ने की वजह से क्या होता है, हमारा उपकरण क्या है, बच जाता है और उपकरण क्या है, जलता भी नहीं। क्यों नहीं जलता, क्योंकि शॉर्ट हो गया हमारा फ्यूज, फ्यूज उड़ जाता है। तो आप अपनी अगर हिंदी मान-, हिंदी माध्यम से हैं तो आप इसकी डेफिनेशन भी लिख सकते हैं, कैसे लिखनी है ये भी मैं आपको इसी वीडियो पर बताने वाला हूँ। जैसे कि आप Short Circuit की डेफिनेशन लिखेंगे तो सिंपली आपको क्या लिखना होता है, कि यदि किसी सर्किट में फेज तार है, जो हमारा ये फेज वायर है, फेज वायर क्या है, न्यूट्रल न्यूट्रल वायर या हमारे अर्थ वायर के संपर्क में आ जाए तो हमारे सर्किट का जो मतलब फ्यूज होता है वो उड़ जाता है, जिस कारण उसमें विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त हो जाता है और ऐसा सर्किट क्या होता है, हमारा Short Circuit कहलाता है। दोस्तों ये ये आप डेफिनेशन अपने एग्जाम में भी लिख सकते हैं, ITI DIPLOMA वाले, और फुल नंबर ले सकते हैं। दोस्तों आपके मन में एक क्वेश्चन और होगा कि Leakage Circuit किसे कहते हैं। दोस्तों लीकेज कई बार Leakage Circuit होता है, कैसे होता है वो भी बताने वाला हूं। जैसे कि सपोज that हमारे पास कोई इक्विपमेंट है, ठीक है, उसका जो फेज वायर है, ये हमारा फेज वायर है, वो उस इक्विपमेंट की बॉडी पर टच हो जाता है, ओके, या कोई भी नम दीवार हो गई, या कंड्यूट पाइप में टच हो रहा है, या अर्थ लाइन में टच हो रहा है, या न्यूट्रल लाइन को स्पर्श करने लगता है, तो जब भी हमारा फेज वायर को इस मतलब इक्विपमेंट को टच करने लग जाए या अर्थ वायर को या न्यूट्रल लाइन को टच करने लग जाए, तो उससे क्या होता है, जो हमारा इलेक्ट्रिकल करंट का कुछ अंश होता है वो लीक होने लग जाता है, ओके, क्योंकि फेज वायर से ही हमारा इलेक्ट्रिकल करंट फ्लो होता है, इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है, तो जिस कारण लीक होने की वजह से हमारा जो करंट है वो लोड तक नहीं पहुंच पाता और हमारा क्या है सर्किट मतलब ग्लो नहीं करता और सर्किट हमारा Leakage Circuit कहलाता है। तो ये दोस्तों भी आप डेफिनेशन अपने एग्जाम में लिख सकते हैं फुल नंबर के लिए। दोस्तों कैसी लगी वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताएं और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए ज़रूर से ज़रूर मिलेगी। Thank you friend for watching this video, for support me. Thank you friends.